हेलो बच्चों, कैसे हैं आप? मैं आराधना वर्मा आप लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल Hindi ki padhai पर स्वागत करती हूँ। बच्चों, आज हम लोग कक्षा सात का पाठ बसंत पुस्तक की पाठ नंबर चार कठपुतली पढ़ने जा रहे हैं, जो कि एक Kavita है और इसके कवि का नाम है भवानी प्रसाद मिश्र। तो कवि इसमें क्या लिख बताना चाह रहे हैं? यहाँ पर कवि एक्चुअली जो हमारे मन में जो एक पराधीनता की जो भावना है, स्वतंत्रता के समय स्पेशली जब लोग पराधीन थे अंग्रेज़ों के अंदर में, उस समय लोगों के मन में किस तरह की छटपटाहट हो रही थी स्वतंत्र होने के लिए, उस भावना को इस कठपुतली Kavita के द्वारा प्रस्तुत करने की कोशिश किए हैं कि कैसे पराधीनता में एक कठपुतली जो कि निर्जीव होती है वो भी छटपटाती रहती है, वो भी स्वतंत्र होना चाहती है। तो सजीव व्यक्ति, भारत के लोग, भारतवासी महिलाएँ, वो जब पराधीन होती हैं तो उनके मन में किस तरह की भावना उठती है। तो बच्चों, पहले हम हम लोग इस Kavita की भावार्थ को देखने से पहले एक बार इस Kavita को हम लोग पढ़ेंगे, उसके बाद में हर एक पद का मैं आप लोगों को भावार्थ बताऊंगी। तो चलिए हम लोग पढ़ते हैं। पाठ का नाम है कठपुतली। इस kathputli Kavita को पहले हम लोग पढ़ते हैं। कठपुतली गुस्से से उबली, बोली, ये धागा क्यों है मेरे पीछे आगे, इन्हें तोड़ दो, मुझे मेरे पाँवों पर छोड़ दो। सुनकर बोली और और कठपुतलियाँ कि हाँ, बहुत दिन हुए हमें अपने मन के छंद छुए, मगर पहली कठपुतली सोच सोचने लगी, ये कैसी इच्छा मेरे मन में जगी। तो इसके कवि हैं भवानी प्रसाद मिश्र। तो इस Kavita में भवानी प्रसाद जी क्या बताना चाहते हैं, इसकी हम लोग भावार्थ देखेंगे। तो kathputli Kavita का भावार्थ हम लोग देखने जा रहे हैं। पहला पद क्या है? पहला पद है कठपुतली गुस्से से उबली। तो जो कठपुतली थी वो काफ़ी गुस्से में है और परेशान है, तो वो गुस्से से उबलना मीन्स जब गुस्सा बहुत ज़्यादा हो जाता है तो उसे बोलते हैं गुस्से से उबलना। तो कठपुतली गुस्से से उबली, जब उसके बर्दाश्त से बाहर होने लगा उसकी पराधीनता, तो वो गुस्से से उबली। बोली, यह धागे क्यों हैं मेरे पीछे आगे। तो कठपुतली में आप देखे होंगे, कठपुतली के आगे पीछे चारों तरफ धागा बांधा जाता है, जिससे कि उसको अपने इशारे पे नचाया जा सके।
तो कवि बोलते हैं कि कठपुतली, एक कठपुतली अचानक से गुस्से से उबलती है अपनी पराधीनता से और वो बोलती है कि मेरे आगे पीछे ये धागे क्यों हैं, इन्हें तोड़ दो, मुझे मेरे पाँवों पर छोड़ दो। वो बोल रही है कि मुझे ये पराधीनता के धागे नहीं चाहिए, इनको आप तोड़ दो या फिर मैं इनको तोड़ दूंगी और मैं अपने पाँवों पर, यानी कि मैं अपने बलबूते पर जैसा होगा जैसे होगा, पर हर चीज़ मैं अपने बलबूते पे करना चाहता हूँ, पराधीन होकर के मैं अब नहीं रहना चाहती हूँ, ऐसा कठपुतली बोलती है। तो इसको अगर आपको लिखने के लिए आएगा इस पद के भाव को, तो आप कैसे लिखेंगे बच्चों? आपको लिखना है, आप इस तरह से हेडिंग देंगे कठपुतली Kavita का भावार्थ, फिर आप कैसे लिखेंगे इसी फॉर्मेट में आप लिखेंगे जैसे मैं यहाँ पे आपको बता रही हूँ। कठपुतली Kavita की इन पंक्तियों में कवि भवानी प्रसाद मिश्र ने एक कठपुतली के मन के भावों को दर्शाया है। कठपुतली दूसरों के हाथों में बंधकर नाचने से परेशान हो गई है और अब वो सारे धागे तोड़कर स्वतंत्र होना चाहती है। वो गुस्से में कह उठती है कि मेरे आगे पीछे बंधे ये सभी धागे तोड़ दो और अब मुझे मेरे पैरों पर छोड़ दो, मुझे अब बंध कर नहीं रहना, मुझे स्वतंत्र होना है। तो इस तरह की भावना किसके दिल में है? कठपुतली के दिल में, या आप कह सकते हैं कि आज़ादी की लड़ाई के समय में हर एक भारतीय भारतवासी के मन में ऐसी भावना थी। फिर है अगला अगला पद है, अगला पद में क्या है? सुनकर बोली और और कठपुतलियाँ कि हाँ बहुत दिन हुए हमें अपने मन के छंद छुए। तो यहाँ और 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 का मतलब होता है दूसरे, यहाँ पे कभी और और शब्द यूज कर रहे हैं दूसरे के लिए। तो जब पहली कठपुतली आवाज़ उठाती है स्वतंत्रता के लिए, तो उसको सुनकर जो दूसरी कठपुतलियाँ थीं, वो दूसरी कठपुतलियाँ वो भी बोलती है कि हाँ हमें भी बहुत दिन हो गए हैं। किस क्या किस चीज़ में बहुत दिन हो गए हैं? अपने मन के छंद छुए, मतलब हमारा अपना मन जो है वो क्या चाहता है, वो स्वतंत्रता चाहता है। इस बात की हम लोगों को ख्याल किया हुआ या अपने मन की बात को दिल में सुनना, उसकी बात को जानने का बहुत दिन समय बीत गया और आज अचानक से तुम्हारी बात सुनने के बाद हमारे मन में भी यह भावना जाग गया है, अब हम भी अपने दिल की बात सुनेंगे। तो इसको कैसे लिखना है बच्चों? अगर इस पद का आपको भाव लिखने के लिए कहा जाएगा भावार्थ, आप ऐसे लिखेंगे, भवानी प्रसाद मिश्र जी ने kathputli Kavita की इन पंक्तियों में अन्य सभी कठपुतलियों के मन के भाव को दर्शाए हैं। पहली कठपुतली के मुंह से स्वतंत्र होने की बात सुनकर अन्य कठपुतलियां भी उससे कहती हैं कि हाँ हमें भी स्वतंत्र होना है, हमें भी अपने पैरों पर चलना है, काफ़ी दिनों से हम यहाँ इन धागों में बंधी हुई हैं। फिर अगला पद क्या है? अगला पद है, मगर पहली कठपुतली सोचने लगी, यह कैसी इच्छा मेरे मन में जगी। तो जब दूसरी कठपुतलियाँ वो भी आवाज़ उठाने लगती हैं तो जो पहली कठपुतली थी जिसने पहले आवाज़ उठाया था, वो चूँकि वो पहले आवाज़ उठाई तो वो एक्चुअली नेता हो गई उन सब की, तो वो अचानक से आ, सोचने लगती है, उस वो विचार करने लगती है कि मैं जो इन सब की ज़िम्मेदारी लेकर के आवाज़ उठाई हूँ सबसे पहले कि मैं सबको स्वतंत्रता दिलाना चाहती हूँ, सबको स्वतंत्र करना चाहती हूँ और मेरे साथ अब इस इस भाव में ये सब भी शामिल हो रही है, क्या मैं ऐसा सही करवा रही हूँ? क्या मैं इन सब की ज़िम्मेदारी स्वतंत्र, इन सबको स्वतंत्र कराने की ज़िम्मेदारी को मैं उठा पाऊँगी? क्या स्वतंत्र होने के बाद सचमुच हम अपने पाँव पे खड़े हो जाने के बाद सब कुछ अपने आप कर पाएंगे? इस असमंजस की स्थिति में पहली कठपुतली आ गई है और वो अब सोचने लगी कि क्या मैं जो आवाज़ उठा रही हूँ वो सही है या कैसी इच्छा, क्या मेरे मन में जो ये इच्छा जागी है ये किस तरह की इच्छा है, क्या ये सही है या गलत है, मेरे मन में जगी। वो सोचती है अचानक ये कैसा इच्छा मेरे मन में जग गई है, वो असमंजस की स्थिति में आ गई है, क्योंकि अब उसके ऊपर जब दूसरे भी उसके हाँ में हाँ मिलाने लगे तो उसके ऊपर जिम्मेदारी आ गई है कि सबको वो स्वतंत्रता दिलाए, पराधीनता से बाहर लाए। तो यहाँ पर अगर इसका भाव लिखना है तो आप कैसे लिखेंगे? kathputli Kavita की अंतिम पंक्तियों में कवि भवानी प्रसाद मिश्र ने पहली कठपुतली के मन के असमंजस के भावों को दिखाया है। जब बाकी सभी कठपुतलियाँ पहली कठपुतली के स्वतंत्र होने की बात का समर्थन करती हैं तो पहली कठपुतली सोच में पड़ जाती है कि क्या वो सही कर रही है, क्या वो इन सबको स्वतंत्रता की जिम्मेदारी अपने ऊपर ले पाएगी, क्या उसकी इच्छा जायज़ है। अंतिम पंक्तियाँ उसके इसी मनोभाव को समर्पित है। तो अंतिम पंक्ति में कवि उसी के असमंजस की स्थिति को बता रहे हैं। तो बच्चों इस तरह से इस Kavita का भावार्थ खत्म हुआ। अगली वीडियो में मैं आप लोगों के लिए इसी Kavita का क्वेश्चन आंसर का वीडियो मैं लाने वाली हूँ। तो अगर आप लोगों ने वीडियो को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप ज़रूर से वीडियो को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही साथ नोटिफिकेशन बेल को भी दबा दें, लाइक करें वीडियो को, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें और कमेंट करें आपको ये वीडियो कैसा लगा, मुझे अच्छा लगेगा। बच्चों देखने के लिए धन्यवाद। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।